नर्गीस फाकरी को अपनी बोल्ड ड्रेस की वज़े से रियाल्टी शो डान्स प्लस टू के सेट पर एक अजीब इस्तिती का सामना करना पड़ा वो रितेज देस्मुक के साथ अपनी आने वाली फिल्म बेंजो का परमोशन करने के लिए वहाँ पहुँची थी उन्होंने एक खूब सूरत सा गाउन पहना था मगर बीच में एक सैक्सी कट था और इसी पर शो के प्रोडक्शन टीम ने आपती जता दी फैमिली शो होने की वज़े से शुरुआत में प्रोडक्शन टीम के सदस्यों नर्गिस को उस बोल्ट कट को कवर करने का अनुरोद किया मगर जब उन्होंने इस बात पर खास ध्यान नहीं दिया तो शो के डारेक्टर को बीच में हस्तचेप करना पड़ा उन्हें इस पस्ट करना पड़ा कि वो इस तरह के की स्किन शो करने वाली ड्रेस के साथ सेट पर नहीं जा सकती आखिर में नर्गिस को उनकी बात माननी पड़ी और अपनी ड्रेस के बीच के कट को पिन अप करना पड़ा विरो रिपोर्ट देबुमी न्यूज